और इस वक्त बारे साथ संबाराता जतिन शर्मा जैदपुर से ही जुड़ गए हैं और उनके साथ स्थानिय पार्शत भी है जतिन आप उनी से बात करिये और ये समझने के कोशिश करें कि देखें ये जो आबादी है ये अवैद रूप से रह रही है इन्हें भी ये पता है लेकिन इन लोगों के लिए इनकी रोज़ी रोटी का और कोई साधन भी नहीं है कहीं रहने के लिए जगए नहीं है अब कोई तो कोई हल तो निकलेगा ना अज बिलकुल हम स्थानिय पार्शद से आपकी बात करेंगे लेकिन पहले मैं आपको तस्वीरे दिखाओं ये अरपन पुलिया है यहीं से ही जो ड्राइब 11 बजे के असपाश शुरू कर दी जाएगी साउत MCD के जो मेर है वो भी यहाँ पर पहुचेंगे और यहीं से शुरुवात की जाएगे सानिय पार्शद हमारे साथ मौजूद है जैतपूर वाट के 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 शुकला जी शुकला जी बताइए कि आज आप लोगे ड्राइफ शुरू कर रहे हैं जो अतिक्रबन हुआ है जम समय यह रूटीन एक प्रक्रिया है दो हफते पहले भी हमने हटाया था जहांगिर्पुरी कांड के पहले भी हटाया था और लगातार MCD के आप साइड पे जाएंगे हमने कहां इंक्रोजमेंट हटाया है कहां हमने किया है वो सब दिखाई देगा अब रही बात है इंक्रोजमेंट ड्राइफ की बात जो कह रहे हैं हम उन इनलीगल निर्मानों को हटाना चाहते हैं जो जमना बेल्ट में है जो यूपी इरिग पपज़ा कर लिया लोगों ने ऐसे लोगों को पहचाने और हम आपको कहना चाहते हैं पतकार बंदों सापील करना चाहते हैं जो भी गलत है उसको आप उठाएं जो खेत में काम करने वाले लोग थे वो पहले जुग्डियां डालके रहते थे लेकिन उनकी आर में जो माफिया तब का जो चद्दर डाल लिया जो लिंटर डाल लिया वो तो गलत है वो जो खेत के लोग काम करने वाले लोग थे जो घास फूस के छपट डालके रहते थे और वहाँ खेत ही करते थे उनकी लिए तो कोई प्राबलम नहीं है प्राबलम उनकी है जो लोग वहाँ जतीन लेकिने भी ज़रूर